जितने आस्था चेनल पर कथा सुन रहे हो जितने फेस्बूक और यूटूब पर सुन रहे हो और साउधानी से सुनना दो बार पश्रिपती वरत कर लिए, आपने ये कर लिए, आपने प्रदोश कर लिए, आपने सोंबार कर लिए, आपने सारे अनुष्ठान कर लिए, बहुत सारे उपाई भी करे, तो पुर्शत्तम मास का सबसे बड़ा सुखी है यह, कि आपको पुर्शत्तम मास में कहीं जान पात्र कहे कि ऑपरेशन होगा ओपरेशन होगा या शरीर में यह रोग आगए यह बड़ा बहारी रोग है इस रोग का कोई इलाज नहीं है तब उस जगहा पर एक बेल्पत्र मात्र एक बेल्पत्र अपने तरवाजे से अपने घर से लेकर जाना पहले बेल पत्र की पत्ती अपने घर में लाएं घर में लाकर जिस स्थान पर जल का पात्र भरते हो जिसको हमारे याँ पित्रों का स्थान काते है परिंडा काते है अब यहाँ पर क्या गोलते हैं वो मालूम नहीं हमको हमारे यहाँ परिंडा करते हैं परिंडा मतलब जहां जल भरकर रखते हैं पानी भरकर रखते हैं हंडा भरकर रखते हैं बाल्टी भरकर रखते हैं रसोई घर में जहां पानी भरते हो बहुजन बनाने के लिए, लोगों को पिलाने के लिए, आजकल तो वो डबा लग गिया आरो का, तो लोग हंडा वंडा नहीं रखते, पर हमारा तो निवेदन है कि भले वो आरो का डबा लग गया हो, भले वो डबा लग गया हो, पर हमारा निवेदन है कि एक छोटा सा हंडा वले श्टिल का, तांबे का, पीतल का, या मिट्टी का, एक खंडा आपके पास में होना चाहिए, कहा डाक्टर ने, रोग भारी है, डाक्टर ने कह दिया, इनको तकलीफ बहुत ज्यादा है, इसको आपरेशन होगा, तकलीफ है, आगे चलकर बहुत बड़ी बिमारी के योग बन रहे हैं, कोई तकलीफ आने वाली है, उच जगा पर ये लकुलेश, आउतार, शिवजी का, आपके जीवन को सार्थक करेगा, भगवान शिव के जितने नाम हैं, भगवान शंकर के जितने आउतार हैं, भगवान शिव के जितना गुणगान हैं, भगवान शंकर के जित हमारे लिए वो इंजेक्शन है जो हमारे जीवन की सार्थत्ता दे देता है लकुलेश आउता है एक बेलपत्र सबसे पहले अपने घर में जहां पानी कंडा है परिंडा है, जले, इस्थान है वहां रखकर, पात्र में स्वच पात्र में अपने पूर्वजों का समर्ण करकर, वह बेलपत्र बेलपत्री के ब्रक्ष के नीचे उसकी जड़ का स्पर्ष करकर, वह बेलपत्र देवदीदे महादेव को समर्पित करकर फिर एक लोटा जल बाबा को चड़ाकर उसका आचमन करकर फिर चले जाओ डॉक्टर कहे कर भेजेगा अब बिमारी इतनी बड़ी नहीं है उसको कंट्रोल करा जा सकता है नाम कौन सा लेना है जमके बोलो जरा लकुलेश महादेव शिव का एक उतार अड़भंगा उतारे मेरे महादेव का संकर भगवान को बेलपत्र चड़ाई है खाली नहीं जाती एक बेलपत्र का सुख क्या होता है यह संसार के लोग समझ नहीं पाएंगे पर आने वाला समय इतना बिचित्र हो जाएगा कि इस बेलपत्र की कीमत लोग धीरे धीरे जब रिसर्च करेंगे कि आखिर सियोर वाला महाराज क्यों कहता है कि संकर जी पे चड़िवी बेलपत्र खाओ किडिनी ठीक हो जाती है लीवर ठीक हो जाता है शुगर ठीक हो जाती है थाइराइड ठीक हो जाती है बीपी ठीक हो जाता है एक बेलपत्र में एसा क्या सुख है कि शुगर बीपी थाइराइड किडिनी लीवर सब ठीक हो जाता धीरे धीरे लोग इस बेलपत्र पर रिसर्च करते जाएंगे करते जाएंगे करते जाएंगे आने वाला समय ऐसा होगा कि लोग चाय की पत्ती को भी छोड़कर बेलपत्र लड़का लड़की का संबन करने के लिए जारे जो संबन नहीं हो रहा तो पहली बार आपको लड़क तो बेल पत्री चड़ाने से पहले एक काली मिर्ची शंकर भगवान के शिविलिंग पर समर्पित करके फिर यह बेल पत्री की डंडी है जहां आप बेठे हो उससे ठीक विप्रित की डंडी होना चाहिए और शंकर को समर्पित कर दीजिए सम्मंद पक्का हो जाएगा जिससे जिस लड़का लड़की का विवाह नहीं हो रहा हितास हो गय हुझacious जमीन ही रहा है किसी भी बुधार के दिन तांबे के द में चने की डाल लीजिए विदिले कपड़े सी मुक मांदौ उसका पूझन परो वुदभार के दिन भी और गुरु बार के दिन उसका पूजन इसनान करने के बाद करना पर घर में केसी से बात मत करना मुख से शब्द मत करना मुख जूटा मत करना पूजन करने के बाद उल्टे हाथ पर कलश को रखतर सीधे हाथ से ढग कर कोई ब्रहमन के घर में जाकर साथ में किसी को ले जा मरब जयाद से जादा चार महिना इन महिन के अंदर विवा संबंद पतका हो हो श्री शिवाय नमस्तु नमस्तु धूप्यंद्स न comment श्री श्री आपको लेटेस्ट वीडियो की नॉटिफिकेशन मिल दाएगी